तो आज हम खेलेंगे लिटी यह Brew यहह हमारे बगवान focused की खेल सबसे पहलेंगे निस्न पंगो लगांगे विख्राइँ आज है होली का दिन और आज हमारे घर पे आए थी मासियां और उन्होंने बहुत सारी हमें दी दुआएं और सबसे पहले हमें ममी ने कहा कि हम इनके साथ होली खेलेंगे ये भगवान की रूप में नारायन जी के रूप में होते हैं तो ममा कह रही थी कि हम बहुत लगी हैं कि आज हमारे घर पे मासियां आई और हमारे साथ होली खेली तो गाइस हमें इन्हें भी एक बहुत अच्छी प्लेस देनी चाहिए जो लोग इनसे नफरत करते हैं इनको गलत बोलते हैं ऐसा नहीं बोलना चाहिए अगर हम लाइफ में किसी को खुशी नहीं दे सकते हैं तो हमें उनको दुख भी नहीं देना चाहिए और मैं चाहती हूँ कि बहुत जादा दुआएं हमारे साथ हो तो हमें इनकी दुआएं मिल गई वो हमारे लिए बहुत काफी और बहुत जादा ये लोग खुश हो गए हमारे समाज में इनके लिए लोग बहुत गलत समझते हैं कि ये पैसे मंगने आते हैं कोई काम भी तो नहीं देता अगर कोई ऐसा सोच रहा है इनके बारे में तो कृपया ऐसा मत सोचिए और इन्हें रिस्पेक्ट दीजिए तो अभी हमने बहुत अच्छी होली खेली है तो गाइज अभी हम आचुके हैं पालेज और पालेज हमारे एमदाबाद का बहुत ज्यादा फेमस मंदिर है यहां पे लोग होली वाले दिन आते हैं यहां पे होले का देन होता है तो यहां की मानिता है कि यहां पे जो लोग है ना वो होले का जलती है ना वहां पे मतलब गरम गरम जो कोल होते हैं उनके ऊपर चलते हैं उससे मनकामना पूरी होती है और यह पूरा मंदर है आप देख सकते हैं यह बहुत जादा प्रसीद मंदर है कहा जाता है कि यहां पे से कोई इस मंदिर आया है और यह देख सकते हो पालेच की बहुत जादा बड़ी होली का दैन है यहां पे लोग गरम-गरम टांडों के उपर चलते हैं और उनकी मनकामना पूरी होती है यह है एक नागा बाबा का मंदिर वहीं पर ही तो गाइस अभी आए हैं हम मॉम के गर और अब हम जाएंगे अपने टप्पू को लगाएंगे ग्रीन येलो रैड सब थोड़े तोड़े कलर टपी को लगाएंगे और रैड भी लगाएंगे और अभी हम चल पड़े हैं टफी की और ये देख सकते हो घर में कितनी जादा बढ़ चुकी अभी हमारे आपे चलो बेटू हाई करो ममा को कलर लगाने दो कभी हमेशा खुश रहे कोई दुख नहीं आए मेरे टफी महाकाल खुश रहे हैपी होली बेटू ममा को करो क्वल च त्षका आज हम कर रहे है हैपी होली और मेरे बपा ने मुझे लगाया है कलर और मेरी मंबी को भी लगा रहे हैं और मेरी मिक को भी लगा रहे हैं आल मैं upwards अब till या सारे कलर उठा के लगाउंगा फिरे और जल्दी से जल्दी करिए पहुआ हम ममी को लगाएंगे है David वह अर यह निनल्लाग शब्ला तियने मुझे लगा लगा इंगे हम क के शेटे आ यह ऐ शंब थी निलिए और मईंटी को लगा दी है और यहुथ मैं भी पिड़ा लगावा हूं एक वहिचा केज अ इह टार अब हम अपने बाबा को लगाएंगे जूलेलाल जी को लगाएंगे जिसके बिना मेरा हर एक फैस्टिवल अदूरा होता है तो अब मेरा फैस्टिवल हुआ कम्प्लीट तो गाइस मैं जिन्दगी में जितनी पाटी ओली हूँ उतनी भगवान ओली भी हूँ तो जादा तर मैं भगवानों के साथी सारी चीज़े सेलिब्रेट करना पसंद करती हूँ और हर एक फैस्टिवल पे आपको ये मंदिर दिखता ही होगा और हमेशा हर फैस्टिवल मेरा यहीं से ही शुरू होता है तो हरर महादेव जै जूलेलाल आज है holy nani के करा है आज हो अनली हाई और ताइन मिल्या आज होले कघा टो है ऐसे होले आज होले अलारा सवे ये हैं मारता हं लुक्झ पल्लाए मैं लुक्त करता है कि फैस्पी होलियोलियाएвор़ी है। सकार ऑक्सराओंस और गाइज अभी हम आ चुके हैं अपने सोसाइटी की और तो अब यहां पे हम सबसे कलर लगवाएंगे और अब से हमें म्यूजिक करना पड़ेगा म्यूट क्योंकि पीछे चल रहे हैं सॉंग्स यू नो डैट के कॉपी राइट लगने के डर से हमें म्यूट करना रहता है तो सारे लोग देख सकते हो हमारी सोसाइटी के बहुत जादा प्यारे हैं और गाइज मैं जैसे कि हमेशा कहती हूं यह ओम शांती ओम सोसाइटी नही यह ओम शांती हों परिवार है यह देख सकते हो यार इतना प्यार तो मुझे किसी कलब में भी नहीं मिल सकता था और कलब में ऐसी लिए नहीं जाती हूं क्योंकि वहां ऐसा मज़ा ही नहीं हो सकता तो पैसे देने के बाद भी ऐसा मज़ा कहीं नहीं आएगा तो यहां पे ह प्यारी प्यारी सोसाइटी है मैं जहां भी रहूं जहां भी जाओं यहां आना मैं नहीं बिल सकती जजाएन में जसकता है फाट दो जाना माचक में जाएटी सब्सक्राइटी है अब छाले के लिए हमारी खालतर एक पाट है झाल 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 पूचो की बहुत ज्यादा हेल्प करती थी मेरे वीडियो बनाने में अभी पी कभी कभी कर लेती है पहले हम रहते थे नीचे उपर तो फिर बदमाश लड़कें में थेलियां मार रहे थे अपनी सोसाइटी से झाल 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 झाल